लंदन के लिए जब रवाना हो गए जब बाबा सब अमबिट कर लंदन के लिए रवाना हो गए तो वहां गांधी जी राउंटेबल कॉंफरेंस वे नहीं गए उस कॉंफरेंस का जो राउट कमाना था वो नहीं आ पाया दूसरे राउंटेबल कॉंफरेंस वे गांधी जी गए और बाबा सब अमबिट करके माम का उन्होंने विरोध किया और गांधी जी ने कहा यदि अंग्रेज लोग मुझे आजादी देना चाहते है अगर वो मुझे आजादी देना चाहते है तो उस आजादी में अचुतों को क्या अधिकार देना है और क्या अधिकार देना नहीं है वो हम निर्धारित करेंगे उनको हम निर्धारित करेंगे अंग्रेज नहीं बाबा सब अम्बेट करके सामने उन्हों ने बात कही बाबा सब अम्बेट करने गांधी जी का प्रदिवाद किया और गांधी जी की एक एक करके सारी दलीले उन्होंने काउंटर की अंग्रेज उन्हें उनकी बात को स्विकार किया और जब स्विकार हो रही थी गांधी जी ने मीटिंग को कुछ देर के लिए स्तगित करने की मांगी स्तगित मीटिक होई रात में मुसल्मानों का जो डेलिकेशन था उसका नेत्रू तो मौलाना शवकतली कर रहे थे मौलाना शवकतली को गांधी जी ने अपनी हाँ खाने के लिए और मौलाना शवकतली को खुश करने के लिए जो खाना खिलाया जाना चाहिए मुसल्मानों को वो भी खिलाया और बाद में गांधी जी ने उनके सामने प्लेन पेपर पर लिखा कि आपकी जो भी मांगे है मंदूर नीच साइन कर देता हूँ आपको जो मांगने मागऊ मुसल्मानों के नेताओं को बड़ी हैरानी हुई ए बनिया आदमी लेना जानता है देना नहीं जानता है ये इतना दरिया दिल कैसे हो अग्या तो मौलाना शवकतली ने गांधी जी को पूछा कि गांधी जी इस दरिया दिली के बदले मुसलमानों को क्या करना होगा तो गांदी जी ने कहा कुछ जादा करना नहीं होगा कल मीटिंग होगी डौक्टर आमबेट कर जो मांग कर रहे हैं उसका विरोध करना होगा बस और कुछ मौरणा शेव को तली ने गांधी जी को नमस्कार किया और सीधे बाबा सब अम्बेट कर जहां रुके थे वहा गए और बाबा सब अम्बेट कर खो बता दिया कि गांधी जी ने ऐसा शड़ियंत्र कारी प्रस्ताव हमारे सामने रखा बाबा सब अम्बेट कर ने गांधी जी को चेतावनी दी कि अगरी गांधी जी इसी तरह से शडियंत्र हमारे लोग के विरोध में करते रहे तो दुनिया के मंच पर गांधी जी को नंगा करने को हमें ज्यादा समय नहीं लगेगा और वैसे कमर के उपर कपड़ा था नहीं और घुटने के नीचे भी कपड़ा नहीं था तो बाबा सबामबिट करको गांधी जी को नंगा करने को ज्यादा परिश्रम बहाने की जुरूरत नहीं थी तो दूसरे दिन मिटिंग शुरू हुई मिटिंग की अध्यक्षता करने वाले राजा और रेम से मैक्टो डालने गांधी जी को पूचा गांधी जी आप जिस मकसद के लिए आपने मिटिंग स्थगित की थी क्या वो काम हो गए हैं वो काम तो किया यह यह शडियंत्र करने के लिए गांधी ने इस्तावाल किया जब गांदी ने शडियंद्र करने के लिए इस्तमाल किया तो वो विफल हो गए और फिर अंग्रिजों ने अपना प्रस्तावा आगे बढ़ाया गांदी ने उस पर साइन किया बावा साथ ने साहित करने से इंकार कर दिया और कमुनल अबाड 17 आगस 1932 को गोशित हुआ और बावा सब अंबेट करके द्वारा मांगी हुई सेपरेट व्लॉक्टेट की बात को मन्दूरी भारत के दो ड़ाई अजार साल के इतिहास में ऐसी अभुतुर्वा घतना घटित हुई उस समय बावा सब अंबेट करकी उम्र केवल 41 साल की थी ज्यादा उम्र नहीं थी केवल एक तालीस साल की उम्र थी और इस एक तालीस साल के उम्र में बाबा सब अमबेड करने सेपरेड उलोक्टेट का अधिकार हासिल किया सेपरेड उलोक्टेट का मतलब क्या है सेपरेड उलोक्टेट का अर्थ ये है separate locate मिलने के पहले अचूतों के भविष्य का फैसला करने का अधिकार ब्रामनों के पास था अचूतों का भविष्य क्या हो इसका निर्णे करने का अधिकार ब्रामनों के नियंत्रन में था मगर 17 आगस 1932 को अचूतों के भविष्य का निर्णे करने का अधिकार अब भ्रामनों के हाल में नहीं रहेगा अचुतों के लिए सेपरेट चुनावक्षेत्र होगा और उस चुनावक्षेत्र में अचूत ही अचुतों के प्रतिरिधी चुनने के अधिकारी होगे इस तरह से अचूतों को ब्रामनों के गुलामी से बाबा सब अम्बेट कर आजाद करने में सफ़त होगे गांधी जी पंद्रा अगस 47 को आजाद हुए मगर अचूत लोग ब्रामनों के गुलामी से 17 अगस 1932 को आजाद होगे 17 अगस 1932 अच्छूतों के आजादी का दिन था इस आजादी को समात करने के लिए गांधी जी ने आमर अनंशन किया पुना पैक थोपा और फिर 1935 के एक्ट में उसको कानून पनाया यह सारा शर्यंत्र इस बात को सिद्ध करता है कि यदि गांधी जी का अंदुरन सभी लोगों के आजादी का अंदुरन होता तो बाबा सब अंबेड करके द्वारा हासिल किये हुए अधिकारों के विरोध में गांधी जी उपवास नहीं करते है मगर गांधी जी का अंदुलन सभी लोगों के आजादी का अंदुलन नहीं था इस उधारन से सिद्ध होता है Second India Act के आधार पर 37 में प्रोविंशियल गोहर्मेंट के लिए चुनाव हुआ इस चुनाव में गांधी जी ने जो वादा किया था बाबा सभ अंबेट करको कि सेपरेट इलोक्टेट में आचुतो के विरोध में कॉंग्रेस कोई केंडिडेट खड़ा नहीं करेगी मगर कॉंग्रेस ने आचुतो के विरोध में केंडिडेट खड़े किये और गांधी ने शडेंद बाबा सबंबेट करने किताब में लिखावा कि गांधी जी ने जंटलमन प्रॉमीस एक सजन ग्रहस्त का जो वादा है उसका वादे का उलंगन किया तोड़ा तो इससे लोगों का भविश्य खत्रे में पड़ जाएगा और रियल रिप्रेजेंटेशन का अधिकार खत्म हो जाएगा दलाल और भडवे पैदा हो जाएंगे ये सोचकर बाबा सब अमबेटकर ने राष्टी एस्तर का संगटन बनाने का एलान किया और 37 से 42 तक सारे देज़भर में दवरा किया और नागपूर में 1942 को अठ्ठा 19-20 जुलाई 1942 को बाबा सब अमबेटकर ने राष्टी एस्तर का अधिवेशन आयुजित किया इस अधिवेशन को संपन्न होने के पहले ही बाबा सब अमबेटकर को दिल्ली बुलाया गया और सेंटल में जो अंग्रेजो की वाइसराई काउंसिल की सरकार थी उस सरकार में उनको लेबर मिनिस्टर बनाया गया और उसके साथ साथ चार विभाग के मंत्राले उनको दिये गए लेबर सिचाई CPWD और बिजली चार विभाग का कैबिनेट मंत्राले है अभी चार कैबिनेट मंत्राले का कारे भार अभावा सब अम्बेट कर को दिया गया और जब उनको इतना सारा अधिकार मिला तो 13 अगस्ट 1943 को पहला रिजर्वेशन का ओर्डर लोगों को यही मालूम है कि सविधान लागू होने के बाद रिजर्वेशन लागू हा गलत बात है 13 अगस्ट 1943 को 8.33 परसेंट का रिजर्वेशन शडूल कास के लिए बाबा सब अम्बेट करने अंग्रेजों से ओर्डर निकल वाया जब वो मिनिस्टर मिनिस्टर वो जुलाई 42 को बने और 13 मैने में 13 अगस्ट 43 को उन्होंने 8.33 का रिजर्वेशन लागू थी इसके विरोध में गांदी जी ने सोचा जब बाबा सब अम्बेट कर को लेबर मिनिस्टर बनाया गया तो गांदी ने सोचा यहारे इस्तमत्त लोगों को मालूब होना चाहिए क्योंकि अभी आजादी का शायद 75 साल चल ला है और देश नरिंदर मोदी इसका 75 साला लोगों बनाएंगे इसलिए यह बात में आप लोगों को बता रहा हूं इसको जानना समझना बहुत जरूरी है जैसे भाबा सब अम्बेट करको लेबर रिमिस्टर बनाया गया है गांदी जी को लगा रही जोविश सितम्बर 1932 को जिस आदमी को मैंने प्रावस्त कर दिया था पुना पैक्ट वो आदमी इतना ताकतवर हो गया है कि राज्य की राजनीती तो छोड़ो केंद्र की राजनीती में चार-चार मंत्रा लैका कैबिनेट मिनिस्टर बना गया है बना दिया गया है तो खान्दी जी ने सोचा कि यदि इसी तरह से अंग्रेज भारत में रहेंगे तो इन लोगों को अधिकार देते रहेंगे जल्दी से जल्दी कुछ कारवाई करनी होगी जुलै अठ्षा उन्निस बीस जुलै नाइन्टिन फोर्टिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अंदोलन शुरू कर दिया अंग्रेजों के विरोध में और गांधी जी ने सोचा कि मेरे अहिंसा के सिधांत के द्वारा अंग्रेजों के नाक पर बैठी वी मक्खी भी नहीं उड़ सकती इसलिए मुझे अहिंसा का त्याग करना होगा और हिंसा का सहरा लेना होगा और गांधी जी ने डोर डाय का नारा लगाया करो या मरो देश्व्यापी हिंसा करने का आदेश दिया 9 अगस 1942 को देश्व्यापी हिंसा हुई इतनी फैंकर हिंसा हुई कि अंग्रीजी अधिकारियों ने लंदन को रिपोर्ट भेजा चर्चिल प्रधानमंत्री थे वो कभी भारत के आजादी के बारे में बातचित करने के लिए राजी नहीं होते थे मगर जब रिपोर्ट भेजा गया कि भारत का जितना रेहुनी मिलता है सारा का सारा रेहुनी अगर लाइन ओर्डर मेंटेन करने के लिए खर्चा कर दिया जाए तो भी लाइन ओर्डर मेंटेन करना संभव नहीं होगा अगर लंदन से भारत में लाइन ओर्डर मेंटेन करने के लिए पैसा लाया जाए तो फिर तो अंग्रेजों को लंडन से भारत में पैसा लाना पड़े हमको तो भारत से लंडन में पैसा लेगा जाना चाहिए यदि लंडन से भारत में पैसा लाना पड़े फिर तो भारत को गुनाम बनाए रखने का कोई मतलब नहीं है और अंग्रेजों को वारत चोड़कर चले जाना चाहिए जब अंग्रेजी और निकारियों ने ऐसा लिखा तो चर्चिल भी कंभीर हो गए और चर्चिल ने इस पिर अंग्रेजों को बोला के इनके साथ वारता करो आजादी पर बात पर चुरू को गांधी जी जेल में थे तो लॉड मौन लॉड वेवेल ने जब गांधी ने चिट्थी लिखी कि आप तो हमें आजादी देने के बात कर रहे थे क्या हुआ वेवेल ने कहा हम तो देने के लिए अभी में तयारे मगर क्या आप शडूल कास को, शडूल ट्राइब को, बैकपड क्लासेज को और माइनरिटी के लोगों को constitutional safeguard देने के लिए तयार हो, सवेधानिक सुरक्षा कबज देने के लिए तयार हो गांधी जी ने लिखित जवाब दिया बिलकुल नहीं यह सारा record available है कोई सवेधानिक सुरक्षा कबज देने के लिए गांधी जी तयार नहीं हुए जब यह चिठी गांधी जी को लॉड वेवेल को मिली तो लॉड वेवेल ने यह सारा पत्रविवार अकबार वालों को दे दिया जो secret पत्रविवार था वो सारा का सारा सारवजरिक हो गया और लोगों को मालूम हो गया कि आज़ादी का सारा का सारा केक अकेली ही गांधी जी खाना चाहते है और किसी और को कोई भी देना नहीं चाहते है जब लोगों को यह मालूम हुआ मुसल्मानों ने अलग अंदुलन शुरू कर दिया दूसरे लोगों ने अलग अंदुलन शुरू कर दिया जब मुसल्मानों ने बड़ा डारेक एक्शन का कारिकरम शुरू किया जब डारेक एक्शन का कारिक्रम शुरू हुआ तो गांधी जी ने और नेरू जी ने सोचा हम ब्राह्मन बनिया लोग है हम लोग ब्राह्मन बनिया लोग है मुसल्मान और मुसलिम लीग और संगटित मुसल्मानों के सामने अपनी चमड़ी बचने वाली नहीं है ऐसे स्तिती में क्या किया जाए ये गांदी जी और नहीरू जी ने सोच रहे हैं और फिर अंग्रेजों ने लंडन में दूसरा परिवर्तन हुआ वहां लेबर पार्टी की गौर्मेंट आई क्लेमन एटली ब्रदान मंदरी बने और उन्होंने जल्दी से जल्दी भारत को आजाद करने का फैसला किया उन्होंने लॉड विविल के लिविल को गवर्नर जेनर रखेंगे तो एक काम होगा नहीं इसलिए लॉड विवल को बदलकर मौंट बैटन को लाया गया और मौंट बैटन के माध्यम से 2 सितंबर 1946 को बंडी जवाला नेरू को गुलाम भारत में प्रदान मंदरी के तौर पर नॉमिनेट किया गये अंग्रेज ओने जवाला नेरू को 2 सितंबर 46 को 15 आगस 47 को आजादी मिली मगर जवाला नेरू को 2 सितंबर 46 को देश का प्रदान मंदरी नॉमिनेट किया गया और नॉमिनेट करने के बाद एस सारा गुप्त सौदेबाजी हुई और इस गुप्त सौदेबाजी के तहत भारत का विभाजन करवाया गया और इस विभाजन में अनुसूचित जाती और जन जाती के लोगों के अधिकारों का बली दिया गया जिन अंग्रेजों ने ये वादा किया था कि अनुसूचित जाती और जन जाती के लोगों को जब हम भारत छोड़ कर जाएंगे तो उनको आजाद भारत में सत्ता में हिस्यदाजी दी जाएगी गांधी जी ने और नेरू जी ने मिलकर अंग्रेजों के साथ गुप्त समझोता किया कि यदि अंग्रेज लोग अनुसूचित जाती और जन जाती के लोगों को सेपरेट इलोक्टेट देने के लिए राजी नहीं होते हैं तो फिर हम भारत के टुकड़े करने के लिए आपको रजामंदी देते हैं एने एस्टी और एस्टी के लोगों को अगर आप अधिकार देने के लिए मना करते हो तो हम भारत के टुकड़े करने की आपकी योजना स्विकार करते है यह समझे उता हुआ इसका मतलब यह है कि इस देश का टुकड़े करने का निरने गांधी जी और नहरु जी ने पसंद किया मगर अनुसोची जाती और जन जाती के लोगों को अधिकार देने के लिए मना करते है इसके तहट 14 आगस 47 को पाकिस्तान बना इसलिए मैं कहता रहता हुआ पाकिस्तान का राष्ट पिता महमद अली जीना नहीं है पाकिस्तान का राष्ट पिता मौंदास करमचंद गांधी है कोई माने ना माने मगर पाकिस्तान का राष्ट पिता गांधी जी ही है भारत के पार्लामेंट ने भारत के सविधान सभा ने गांधी जीजी के इस भयानक कारिय के लिए उनको माफ नहीं किया और उनको राष्ट पिता मानने वाला प्रस्ताव पारित नहीं किया उत्तर पदेश की एक लड़की ने होम मिनिश्टर को पूछा राजनात को के गांधी जी को कौन से तारीक को राष्ट पिता गोशित किया गया बताया जाए और मिनिश्टर ने लिख के जबाब दिया इसका कोई दस्तावेजी प्रमाण उपलब्द है गांधी जी को राष्ट पिता मानने वाला कोई दस्तावेजी इविलन्स नहीं है अनुसूचित जाती और जंजाती के लोगों को लोगों का अधिकार का बनी दिया गया जब बली दिया तो बाबा सब अम्बेड कर लंदन गे वहां उनकी बात नहीं सुनी गई वहां बाबा सब अम्बेड करने बहुत प्रयास किया बहुत प्रयास करने के बाद एक बड़ा दबाव पैदा हुआ बाबा सब अम्बेड करने के बयान दिया बंबे आकर किया है आम इसे किसी सविधान को मानने करें तयार नहीं है जिस सविधान को जो सविधान हमारे लोगों को सेवकार देने करें तयार नहीं आम इसे किसी सविधान को मानने करें तयार नहीं जब ऐसा बयान दिया अब आवस अब अमबेट करने तब नेरु जी मौन बैटन के पास गए और उनको कहा कि डॉक्टर रामबेटकर ने बयान दिया इसका कोई ट्रांस्परफ पावर पर आसर पड़ेगा क्या मौन बैटन ने का पड़ेगा क्यों तो कि ब्रिडिश गवर्मेंट की पॉलिशी इसका रास्ता क्या है क्यों ट्रांस्परफ पावर होगा तब तो जवारला नेरु रियल प्रधान मंत्री बनते इसलिए जवारला नेरु ने मौन बैटन को पूछा क्या किया जाए मौन बैटन ने कहा लोक्टर रामबेटकर से समझोता करे ये सला लेकर जवारला लेरु गांधी जी के पास गए तो गांधी जी को कहा कि मौन बैटन का ये सला है क्या किया जाए गांधी जी ने कहा डॉक्टर रामबेटकर के साथ समझोता करना तो ख़तर ना गए जवारला ने पूछा कैसे जवारलाद तुम जानते नहीं हो उना पैक के दवरान मरते मरते बच गया था तुम अमबेटकर को जानते नहीं हो मैं ऐसा नदिक बैटकर जानता हूँ तुमको तजर्वा नहीं है इसलिए अमबेटकर के साथ समझोता करना मोल तोल करना आसान गाम नहीं है वो केवल पड़ाई लिखाई में ही बैरिश्टर नहीं है दिमाग में भी बैरिश्टर है ति जवारलाल जी ने पूछा क्या किया जाए अगर ऐसा है तो क्या किया जाए तो गांधी जी ने जवारलाल को सला दिया ऐसा करो सविधान लिखने वाली जो ड्राफ्टिंग कमीटी है इसका चेर्मन बना लिए वो इससे क्या होगा डॉक्टर अम्बेटकर को जैसा सविधान चाहिए वैसा वो लिखेगा 99.99% सविधान सवा में बहुमत हमारा है ड्राफ्टिंग कमीटी का चेर्मन बना रहे है कि लिखने का काम तुम करो पास करने का काम तो हमारे पास ही है जितनी बात हमारे लिए अनुकुल होगी उतनी पास करेंगे जितनी बात अनुकुल नहीं रहेगी उतनी बात हम लोग पास नहीं करेंगे और जितनी पास करेंगे उतनी 26 जनवरी 1950 के बाद फिर सरकार हमारी ही होगी बहुमद भी हमारा ही होगा जो डॉक्टर अम्बेटकर का सविधान है उस पर कितना अमल करना और कितना अमल नहीं करना यह हमारे ही नियंत्रण में है जवारलाल जी आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है जवारलाल जी ने मन ही मन सोचा कि पुड़हू सलागांधी बुड़ा हो गया है मगर दिमाग अभे भी देजे और फिर जवारलाल जी ने वही किया सविधान भावा सबामबेटकर ने जैसा चाहिए वैसा बनानी कोशिश की पूरी तरा से तो सफल नहीं हुए ऐसा उन्होंने खुद अपने भाचन में कहा सविधान सबा के मगर जो भी सविधान बना उसमें हमारे लोगों को बहुत सारे अधिकार बिले पहली बात तो सविधान का प्रियंबल अब दे कांस्टिटूशन घोशित करता है ये सविधान सबा समता सुतंत्रता बंदुता और नियाएं पर आधारी समाज और राष्ट का निर्मान करेंगे नियान रखो मैं सब लोगों को जो बता रहा हूँ जो लोग सुन रहे हैं अब आगे यार बाबा सबामबिट करके जीवन का मकसद आगे है उनके जीवन का मकसद क्या था कि इस देश को देश में रहने वाले लोगों के लिए ऐसा समाज और ऐसा राष्ट निर्मान करना है जो समता, स्वदंत्रता, बंदुता और नयाय पर आधारित होगा जिसके लिए बाबा सबामबिट करने पूरी जिंदगी कुरबान करने जिसके लिए अपने अनुईयायों को वो कह रहे थे कि तुम भी इसको हसिल करने के लिए जान की बाजी लगा दो और इसलिए ये बात खास तोर पर मैं आपको बता रहा हूँ शडूर कास, शडूर ठैप के लोगों को शडूर कास को बंद्रा परसेंट साड़े साथ परसेंट आधिवासियों को और बावन परसेंट OBC के लोगों को भी अधिकार देने का जब प्रयास किया उस अधिकार को देने के लिए जवारलाल नहिरू ने अवरोध खड़ा किया कि आप अमबेट कर आप अनुसूचि जाती और जनजाती के ज़्यादा से ज़्यादा नेता हो OBC के नेता आप नहीं हो OBC के नेता गांदी जी है और गांदी जी OBC के बारे में कुछ बोली ने रहे देने की जब सविधान सभा का चुना हुआ एग भी OBC के आदमी को गांदी जी ने कांग्रेस का टिकेट नहीं दिया ऐसा देए कि OBC के लोग लाइक नहीं थे सरदार वल्लब भाई पटेल कांग्रेस हाई कमान में थे मगर गुजरात के लेवा और कड़वा पटेल पाठीदार लोग आज भी मंडल कमिशन की OBC की लिस्ट में चामिल नहीं है है के चामिल है तो खास बास समझा रहा हूँ तो यह अधिकार शिडूल कास के लोगों को उनको घर में बुलाया समझाया सविधान सवा में मांग करो कहा इसके बावजुद भी जवार लाने उन्हें उस दोरो अखरी कोशिश की ओर रेकॉर्ड में सविधान सवा के रेकॉर्ड में इसके बावजुद भी 340 वा आर्टिकल अधर बैकपर्ड क्लासेश के लिए लाने में बावा सब अमबेड कर कामयाब हो गए और बाद में जब वो लेवर मिनिस्ट्री से इस्तिफादे दिया जब लौ मिनिस्ट्री से इस्तिफादे दिया बाहर जाकर उन्होंने OBC के लोगों का मामला कड़ा करते है आर्टिकल 340 के तै और उसकी वज़े से बावा सब अमबेड करके अंदोलन के बदावलत नेरू को मजबूर होकर कलर कर कमिशन नियुक्त करना पर बैकपर्ड क्लास के लोगों को ये जानकारी नहीं है जो बावा सब अमबेड करको मानने वाले जानने वाले और जैजेकार करने वाले जो लोग है वो भी उनको बतानी की कोशिस नहीं करते हैं समझानी कोशिस नहीं करते हैं तीसरी महत्वपुर्ण बात में आपको पताना चाहता हूँ जो जानना समझना बहुत जलूरी है वो है fundamental right अगर मनुस्मूती पड़ो तो मनुस्मूती में सारे शुद्रों को मौली fundamental right से वंचीत कर दिया है मनुस्मूती ने वो सारे fundamental right chapter number 3 में बाबा सब अमबेट करने include कर दिया वर्ण मेवस्ता में जो शुद्र वर्ण के लोग है ब्राम्मन धर्म के अरुसार वो पिछड़े वर्ण के लोग है शडूर कास तो अचूत है शुद्र नहीं है तो अचूत है तो शुद्रों के विरोध में जो मनुस्मूती में fundamental right violation कर दिये खतम कर दिये वूस fundamental right को chapter number 3 में बाबा सबाम्मेट करने पूरी तरह से डालते है और ये अधिकार बाबा सबाम्मेट के जो जो भी ब्रामनों के विशेश अधिकार थे बारत के सविधान में विशेश बात बताना चाहता हूँ वर्ण विवस्ता में ब्रामन सब के सर पर बैठा हुआ है बाबा सब अमबेट करने सविधान में क्या किया मालों ब्रामनों के बारे में क्या किया ब्रामनों के बारे में लिखा आल सिटिजन सारी को इंक्लूडिंग ब्रहामियस समझने कि यह जो ड्राप्टिंग है कि बहुत सारी लोगों को समझ में नहीं आता आल सिटिजन सारी को इसका क्या मतलब है ब्राम्धन केवल भारत का सिटीजन आफ इंडिया होगा ब्राम्धन शब्द का कही पर भी सविधान में रेकुपनाईजेशन नहीं है खत्म करने विशेशादिकार खत्म कर दिया किसी भी राजा को राजा बनने के पहले ब्राम्धन के हाथों राजे विशेख करना पड़ता था बाबा सवाम्बेट करने अधिकार राष्टपती को बाहिता राष्टपती शडूलकाश का भी हो सकता है हो सकता नहीं दो दो बार हो गया तो ये अधिकार सारे सविधान में उन्हें किया और इस तरह से मैं ये बताना चाहता हूँ ये तमाम बाबा सवाम्बेट करका जनम दिन मनाने वाले जो लोग है इस मोके पर पताना चाहता हूँ यो समता स्वतंत्रता बंदुता और न्याय पर आधारी समाज और राष्ट का निर्मान करने का जो काम करना है यह जेकार करने से तो नहीं हो फिर कैसे होगा राष्ट व्यापी संगटन का निर्मान करना होगा स्वाविमानी स्वावलंबी संगडन का निर्मान करना होगा राष्ट व्यापी तो हमने 31 राचों में 562 जीलों में 4023 लों में 22,000 ब्लॉक में देड़ लाग गाओं में तो विशाल संगडन खड़ा कर दिया है कई भाषाओं में हमारे अखबार चल रहे हैं 4 करोड रुपया तो हमारे पुर्ण कालिन कारेकर दाओ पर साल में कर चाकते दो-तिन बाते बता रहा हूं बहुत सारे और काम हमारे पास है जो हम कर चुके है और आने वाले समय में यह जो इतना बड़ा विशाल संगडन हमने बड़ा मैं 19 साल की उम्र से अभी 64 साल की उम्र चल लही है 44 साल से पड़े लिखे लोगों को जगाने का काम किया और जगा कर एक राष्ट व्यापी संगडिश शक्ती का निर्मान किया इतनी बड़ी शक्ती का निर्मान किया कि 5 मार्च 2019 को भारत बंद किया 29 जन्वरी 2020 को दुबारा भारत बंद किया दो दो बार भारत बंद किया और टेस्ट किया कि हमारा संगडन कितना विशाल हो गया है उसकी कितनी बड़ी ताकत हो गई है दो दो भार भारत बंद किया काम्याब हो गए हमने इतना बड़ा जगाने का चवाली साल काम किया फिर संगड़न निर्मान करने का काम किया एक तो जगाने का फिर संगड़न निर्मान करने का और अब जनशक्ति को जगाने का कारेकरम शुरू कर दिया है बड़ा परिवर्तन करना है अगर देश में बड़ा परिवर्तन करना है तो अकेले संगटिज शक्ति के बल पर नहीं होगा संगटिज शक्ति के साथ साथ जनशक्ति को जोड़ना होगा विशाल जो हमारा संख्या का समाज है सारे देजभर में फैला हुआ एस्सी एस्टी, ओबीसी, माइनोरिटी यह जो विशाल समुआ है एस्सी, मोस्ट बैकवर्ड एस्सी एस्टीम बैकवर्ड एस्सी आदिवासी नॉमिडिक ट्राइब, घुमंतो एमबीसी, ओबीसी और माइनोरिटी मुस्लिम, सीख, हिसाई, बुदीष, जैन, लिंगाई यह जो तमाम प्रकार की लोग आज हमारे साथ काम करें इतने बड़े पहमाने पर लोगों को हमने एकटा किया है अब इस शक्ती का पूरे थाकत के साथ हमारे लोगों को चाहिए कि वो जनशक्ती का निर्मान करे संगडन शक्ती और जनशक्ती मिलाकर बड़ा बदलाव लाया जा सकता है बड़ा बदलाव लाने के लिए जनशक्ती के निर्मान किये बगेर बड़ा बदलाव संभव नहीं है इसलिए बड़ा बदलाव लाने के लिए गाओं गाओं में जाना होगा साड़े छे लाग गाओं में और पंद्रा लाग बूत पर आने वाले समय में हम लोगों को हमारा काम दस साल में पूरा करना है केवल दस साल और जब दस साल में हम पंद्रा लाग बूद तक पहुँच जाएंगे तो क्या होगा अगर पंद्रा लाग बूद पर पहुँच जाएंगे और एक बूद पर दस लोगों को तयार किया तो तेर करो सव लोगों को तयार किया तो 15 करोड 200 को तयार किया तो 30 करोड 300 को तयार किया तो 45 करोड इतने लोगों को मुबिलाइज कर सकते हैं और अगर सोशल मीडिया को साथ में जोड दिया तो ये विशाल अंदुलन खड़ा हो जाएगा ऐसा करना होगा और ऐसा करने से क्या हो सकता है आखरी बात कहेकर समाप्त कर देता हूं काचिराम जी ने परबदलाव इस देश में तुम लोकडावन लगा आओ या कुछ भी करो अब ये परिवर्थन रुखने वाला नहीं है ये काम हम हर हालत में करके रहेंगे इस मोके पर जाएंगे। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, बहुत समय हो गया, साद बच कर साथ मिनृट को मैंने शुरू किया था, और नव बच कर तीन मिनिट हो गया, शाहिछ बहुत लंबा हो गया, मगर इस लंबाई में कुछ तथ है हमारी लोग को हाथ लगा होगा केवल विस्तार नहीं है इसमें कुछ मौलिक बाते लोगों को हमने बताने का प्रयाज किया ताकि लोग केवल जैजेकार ना कर सके और जिसके लिए हमारे महापुर्शों ने अपना जीवन कुर्बान किया उसी काम को करने के लिए लोग तयार रहे इसके लिए ये ज़्यादा समय लिया आप लोगों ने ध्यान पुर्वक सुना होगा इसके लिए धन्यमा